नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में OnePlus Nord CE 2 5G vs Nothing Phone 1 का फुल डेप्थ कंपैरिजन करने वाले हैं। इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दूसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फ़ोन के डायमेंशन की। दोनों फ़ोन की लेंथ की बात करें तो Nord CE 2 5G में 6.32 इंच जबकि Phone 1 में 6.27 इंच की लेंथ मिलती है, जो कि Nord CE 2 5G से कम है। विड्थ की बात करें तो Nord CE 2 5G में 2.88 इंच जबकि Phone 1 में 2.98 इंच की विड्थ मिलती है। बात करें थिकनेस की तो Nord CE 2 5G में 0.31 इंच जबकि Phone 1 में 0.33 इंच की थिकनेस मिलती है, जो कि Nord CE 2 5G से ज़्यादा है। अब बात करते हैं वेट की तो Nord CE 2 5G में 173 ग्राम्स जबकि Phone 1 में 193.5 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है, जो कि Nord CE 2 5G से ज़्यादा है। तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेयर करते हैं। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो Nord CE 2 5G में फ्लूइड AMOLED जबकि Phone 1 में OLED की डिस्प्ले मिलती है। एस्पेक्ट रेशियो दोनों फ़ोन में सेम ही 20:9 मिलता है। डिस्प्ले साइज़ की बात करें तो Nord CE 2 5G में 6.43 इंचेस जबकि Phone 1 में 6.55 इंचेस मिलती है। डिस्प्ले रेजोल्यूशन दोनों फ़ोन में सेम ही 1080 बाई 2400 मिलता है। Screen to body ratio Nord CE 2 5G में 84.91% जबकि Phone 1 में 85.84% मिलता है। बात करें PPI density की तो Nord CE 2 5G में 409 पिक्सेल प्रति इंच जबकि Phone 1 में 402 पिक्सेल प्रति इंच मिलती है। अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानी विशेषताएं की, जो कि mobile फ़ोन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की। दोस्तों, सबसे पहले बात करें मेन कैमरा की तो Nord CE 2 5G में 3 कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि primary camera, ultra wide angle camera और आखिर में तारांकन मैक्रो कैमरा देखने को मिलता है। और Phone 1 की बात करें तो इसमें 2 कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा और आखिर में अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा देखने को मिलता है। बात करें वीडियो कैमरा की तो दोनों फ़ोन में 8 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं। अब बात करें फ्रंट कैमरा यानी कि सेल्फी कैमरा की तो दोनों फ़ोन में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि 4 डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं। आइए अब बात करते हैं हार्डवेयर के बारे में, जिसमें हम CPU, GPU, RAM की इंफॉर्मेशन देखते हैं। हार्डवेयर में सबसे पहले CPU, जो कि स्पीड के हिसाब से देखा जाए तो फ़ोन में सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, उसकी डिटेल्स देखते हैं।
GPU की बात करें तो Nord CE 2 5G में Mali G68 MC4 जबकि Phone 1 में Adreno 642L मिलता है। चिपसेट की बात करें तो Nord CE 2 5G में MediaTek Dimensity 900 MT6877 और Phone 1 में Qualcomm Snapdragon 778G+ मिलता है। बात करें रैम की तो Nord CE 2 5G में दो वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें 6 GB 8 GB की रैम मिलती है, जबकि Phone 1 में 3 वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें 8 GB 8 GB 12 GB RAM मिल जाती है। बात करें इंटरनल मेमोरी, जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं, वो Nord CE 2 5G में दो वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें 128 GB 128 GB की स्टोरेज मिलती है, जबकि Phone 1 में 3 वेरिएंट देखने को मिलता है, जिसमें 128 GB 256 GB 256 GB storage मिल जाती है। एक्सपैंडेबल मेमोरी की बात करें तो Nord CE 2 5G में अप टू 1 TB जबकि Phone 1 में नहीं है। ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो Nord CE 2 5G में Android V11 जबकि Phone 1 में Android V12 देखने को मिलती है। बैटरी की बात करें तो दोनों फ़ोन में 4500 mAh देखने को मिलती है। आइए अब मेन फीचर को देखते हैं। कलर्स की बात करें तो दोनों फ़ोन में सेम ही दो कलर्स ऑप्शन देखने को मिलते हैं। सब इन्फॉर्मेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो Nord CE 2 5G में दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जो कि 6 GB RAM 128 GB storage के साथ 23,999 रुपीस, 8 GB RAM 128 GB storage के साथ 24,999 रुपीस में मिल जाता है। वही अगर बात करें Phone 1 की तो उसमें 3 वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जो कि 8 GB RAM 128 GB storage के साथ 31,999 रुपीस, 8 GB RAM 256 GB storage के साथ 34,999 रुपीस, 12 GB RAM 256 GB storage के साथ 37,999 रुपीस में मिलते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं प्रॉन्स एंड कॉन्स यानी कि फ़ायदे और नुकसान की तो OnePlus Nord CE 2 5G में 8 फ़ायदे और 4 नुकसान देखने को मिलता है, जबकि बात करें Nothing Phone 1 की तो उसमें 6 फ़ायदे और 2 नुकसान देखने को मिलता है। फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में दोनों फ़ोन सेम ही है। मेन कैमरा में Nord CE 2 5G आगे है। फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है। परफॉर्मेंस में दोनों फ़ोन सेम ही है।
दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फ़ोन को भी देख लेते हैं। पहले कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें लावा अग्नि 5G है, दूसरा Samsung Galaxy M33 5G है, तीसरा Realme 9 Pro Plus 5G है और लास्ट कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Xiaomi Redmi Note 11T 5G है। और ये सारे फ़ोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलना।